हेलो फ्रेंड, नमस्कार। apnaloco यूट्यूब चैनल परिवार पे फिर से एक बार आपका स्वागत है दोस्तों। दोस्तों आज हम आपको apnaloco यूट्यूब चैनल परिवार पे रेलवे ALP परीक्षा 2018 में हुई थी भर्ती, उसके बारे में थोड़ा कुछ अपडेट देना चाह रहे हैं दोस्तों। आज का टॉपिक रहेगा ALP TECHNECIAN का फाइनली पैनल जारी हुआ, यानी ALP and technician का जो फाइनली पैनल जारी हुआ है उसके बारे में आज का टॉपिक रहेगा। ये आप जो देख रहे हो वो वेबसाइट, ये स्क्रीन पर ये ऑफिशियल लेटर आया है और ये कौन सा बोर्ड से आया है आप लेटर देखते ही समझ गए होंगे थोड़ा बहुत तो। अच्छा, इस बोर्ड में ज़्यादातर Replacement Panel नहीं आए हैं, यानी जो भी पैनल आया Final Panel आया है। आखिरकार Replacement Panel इस बोर्ड क्यों नहीं जारी कर रहा है? कब ये Replacement Panel जारी करेगा ये बोर्ड, और Replacement Panel क्यों नहीं जारी कर रहा है, Final Panel ही क्यों जारी कर रहा है? एक ऐसा मात्र बोर्ड है, और भी कई बोर्ड हैं, कम है ऐसे बोर्ड जो फाइनली Final Panel जारी कर रहे हैं, बल्कि Replacement Panel जारी नहीं कर रहे हैं। अभी और भी पैनल आने बाकी हैं, आए हैं, तो अब होने वाली है बल्ले बल्ले। जो जो भाइयों का वेटिंग है, लिस्ट में नाम है, ALP में, टेक्नीशियन में, ग्रुप डी में, उनकी बल्ले बल्ले होने वाली है। बहुत सारी वैकेंसी को भरा जाएगा और Replacement Panel बारी बारी से आते जा रहे हैं। हर महीने Replacement Panel आ रहे हैं, एक महीने में दो दो तीन तीन Replacement Panel आ रहे हैं दोस्तों। तो दोस्तों आज का टॉपिक में ALP TECHNECIAN का फाइनली जो रिजल्ट आया है उसके बारे में देख लेते हैं थोड़ा सा दोस्तों। तो वीडियो ज़्यादा लंबा ना करते हुए आगे चलते हैं, और अगर वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करें दोस्तों। लाइक और सब्सक्राइब करने के आपके कोई पैसे नहीं लगते हैं दोस्तों। पैसे जितना आप लाइक करोगे, सब्सक्राइब करोगे, उतना हमें मोटिवेट मिलेगा और हम उतनी अच्छी वीडियो और अच्छी आपको जानकारी दे पाएँगे दोस्तों। धन्यवाद। चलते हैं आगे। जैसा कि दोस्तों आप देख रहे हो, गूगल पे आप लिखोगे RRB all board, Google पे लिख दोगे आप RRB all board, उसके बाद देखो कैसे रिजल्ट खुलता है। इस पर आप यहाँ क्लिक करोगे तो आपके सामने आरआरबी के आल बोर्डों की, उसके बाद ये देख रहे हो official website railway recruitment board, यहाँ पे क्लिक करोगे तो आल बोर्डों की ऑफिशियल वेबसाइट खुल जाएगी यहाँ पे दोस्तों। तो अब ये देखिए दोस्तों, फाइनली ये आपके सामने ऑफिशियल वेबसाइट खुल के आ गई है, आल बोर्डों की हैं। Name of RRB, Ahmedabad, Ajmer, Allahabad, Bangalore, बाकी सभी बोर्ड हैं जैसा कि आप देख रहे हो। तो इसमें आपको आज हम सिकंदराबाद के बारे में बताने जा रहे हैं, तो सिकंदराबाद पे क्लिक करोगे तो इस प्रकार से खुल के आ गया आपके सामने। ठीक है दोस्तों, ये आप देख ही रहे हो।
यहाँ पे क्लिक करोगे, उसके बाद ये आपके सामने इस प्रकार से खुल के आ गया दोस्तों। आरआरबी सिकंदराबाद से निकला है ये पैनल, बहुत ही अच्छा पैनल है दिवाली के माहौल में। इससे पहले आठ दस यानी आठ अक्टूबर को भी निकला था, वो पार्ट आठ था। फाइनली रिजल्ट वो भी फाइनली पैनल था। उससे पहले finally panel result part seven निकला था। अभी जो है पार्ट नाइन के बारे में हम बात करने वाले हैं आपके सामने दोस्तों। जैसे कि आप देख रहे हो स्क्रीन पे, यहाँ पे क्लिक करोगे तो ये खुल के आ जाएगा। इस प्रकार से आपके सामने खुलेगा दोस्तों। ये मैंने पहले से डाउनलोड कर रखा है इसलिए इस प्रकार से आ रहा है। आप खोलोगे तो सीधा डाउनलोड होके और खुल जाएगा आपके सामने। देखते हैं पैनल को, इस पर क्लिक करता हूँ यहाँ से। ये देखिए आरआरबी सिकंदराबाद का ये पैनल है। भारत सरकार रेलवे मंत्रालय रेलवे बोर्ड सिकंदराबाद भर्ती ALP से संबंधित है, रेलवे रिक्वायरमेंट बोर्ड सिकंदराबाद। तो दोस्तों ये रेलवे रिक्वायरमेंट बोर्ड सिकंदराबाद का finally result panel part seven nine है। इससे पहले एट आया, उससे पहले सेवन आया, और एट और नाइन दोनों इसी महीने में आए हैं, अक्टूबर महीने में। तो आप देख रहे हो इसमें following order on wheel C B C A T Hyderabad Telangana over number चार सौ चौहत्तर दो हज़ार इक्कीस फुलफिल मेडिकल री एग्जामिनेशन, यानी मेडिकल की जो री एग्जामिनेशन हुई उनके लिए पैनल है, जो बंदे मेडिकल में री एग्जामिनेशन दे के पास हुए हैं। कैटेगरी एक एंड दो के लिए assistant loco pilot east coast railway और south central railway के लिए लिए गए हैं दोस्तों। जो बंदे या तो आपके डॉक्यूमेंट्स वेरीफाई में कुछ प्रॉब्लम आई, उनको डॉक्यूमेंट्स में कोई प्रॉब्लम थी, या जो मेडिकल में कुछ प्रॉब्लम थी उनको लिया गया है दोस्तों, उनके मेडिकल फिट होने के बाद लिया गया है। जैसे असिस्टेंट लोको पायलट में एक बंदा लिया गया है जिसके ये रोल नंबर देख रहे हो, टोटल वन कैंडिडेट है, और ये ईस्ट कोस्ट रेलवे से है, ईस्ट कोस्ट रेलवे विशाखापट्टनम से है। उसके बाद आप अगला इसी में देखोगे category two assistant loco pilot southern railway यानी south central railway से सत्रह बंदों का हुआ है। टोटली आपके सामने ये सत्रह बंदों का ये आप देख रहे हो, या आप मिला सकते हो अगर आपका नाम है तो। सत्रह बंदों को फाइनली सिलेक्शन हो चुका है दोस्तों। ये इनके रोल नंबर दिए गए हैं सत्रह बंदों के। तो टोटल इस पैनल में अठारह बंदों को जॉब मिली है दिवाली के टाइम पे। बहुत बड़ा पैनल है। 2016 में भी दिवाली के टाइम पे सिकंदराबाद ने जॉब क्लियर की थी। इस बार भी दिवाली के टाइम पे ही जॉब क्लियर कर रहा है दोस्तों सिकंदराबाद बोर्ड। बहुत ही बढ़िया वैकेंसी है और बहुत ही बढ़िया खुशखबरी है इनके लिए। ऑल द बेस्ट और इनके लिए बहुत बहुत बधाई हो जिनका इसमें सिलेक्शन हुआ है दोस्तों। आगे देख लेते हैं थोड़ा थोड़ा सा बात कर लेते हैं, आपको डॉक्यूमेंट्स चेक हो ही गए हैं। अभी आपको जो वहाँ से ज्वाइनिंग लेटर आएगा उसका एक परफॉर्मा आएगा आपके पास, वो पूरा परफॉर्मा आपको बनवा के ले जाना है। आपका कास्ट सर्टिफिकेट, आपके पुलिस वेरीफाई करवाना है, पुलिस वेरिफिकेशन होगा, उसके बाद आपके बहुत सारे डॉक्यूमेंट्स बनेंगे। एसडीएम से भी बनेगा, तहसीलदार के यहाँ पे भी तहसील में जाके कि आप निवासी, मूल निवासी कहाँ हैं, और आपका जाति प्रमाण पत्र भी दोबारा से बनेगा, उसमें पूरा परफॉर्मा रहेगा दोस्तों। और आपके गजिस्टेड ऑफिसरों से भी साइन होंगे उसमें, और दो गवाह भी लगेंगे, दो गारंटर लगेंगे उसमें, और बॉन्ड भी भरना पड़ेगा आपको दोस्तों। <clears throat> तो आपको पता है दोस्तों, जैसे कि आपका मेडिकल हो गया, उसके बाद आपको बॉन्ड भरना पड़ेगा, ज्वाइनिंग लेटर के साथ आ जाएगा आपको पूरा परफॉर्मा। और आगे देखते हैं दोस्तों, इसमें ये डिप्टी सेक्रेटरी आरआरबी सिकंदराबाद के सिग्नेचर हैं। और ये फाइनली बहुत बढ़िया पैनल था, इसमें काफ़ी कैंडिडेटों का सिलेक्शन हुआ है, उनके लिए बहुत बहुत बधाई हो दोस्तों एक बार फिर से। और अगला Replacement Panel हो सकता है आपके लिए आ जाए, आपका नाम आए। तो ऐसे रोमांचक वीडियो और Replacement Panel वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल पे बने रहें। साउथर्न रेलवे से लिख रहा है ये, सिकंदराबाद बोर्ड से। अगला पैनल किस बोर्ड से आएगा ये हम आपको नहीं बता सकते अभी, जब भी आएगा अगली वीडियो में आपको ज़रूर कोई नया कुछ लेके आएंगे। जब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद दोस्तों।